साथियों नमस्कार, आर इंडिया न्यूज में आपका स्वागत है। मैं रामकृष्ण पांडे। साथियों, आज हम विधानसभा 188 में हम खड़े हैं और ये चुनावी परिचर्चा में हैं। हम ये देख रहे हैं सारे लोग बैठे हैं। हम ये जानना चाहते हैं कि इनका वोट किस मुद्दे पर है, क्योंकि सरकारें जो भी आज की वर्तमान की जो सरकार है उसके पास क्या मुद्दा है। सपा भी लड़ रही, बसपा भी लड़ रही, कांग्रेस भी लड़ रही, लेकिन सवाल अ, जो वर्तमान की सरकार होती है रहते रहता उसी के साथ है। हम बैठेंगे यहाँ, बहुत सारे आप देख ही रहे हैं जो चेहरे हैं, हमें लगता है कि कम से कम दस दस पंद्रह पंद्रह चुनावी माहौल आप लोगों ने देख भी रखा होगा। पहले की चुनावी गतिविधियां जो रही होगी, आज की जो चुनावी गतिविधि है उस पर क्या फर्क आया है, हम जानेंगे म- अ, डॉक्टर साहब से। आज का जो चुनावी गतिविधि है और पिछली चुनावी जो सरकार की थी उसमें अंतर कुछ दिखता है आपको?
पिछली सरकार तो बीजेपी की ही थी।
नहीं, अभी तो वर्तमान उसको आप मान के चलिए, जो सरकार जब तक इस्तीफा नहीं मिलता दूसरी सरकार को तब तक सरकार वो मानी जाएगी।
हाँ तो पिछली सरकार से बेहतर जो है विकास कार्य हुआ है, किसानों के लिए काम हुआ है, लॉ एंड ऑर्डर जो है बेटर हुआ है और सरकार ने सारे समस्याओं को जो है लगभग लगभग समाधान कर ही दिया है और केवल यही आवारा छुट्टा पशुओं की समस्या है जो किसानों को जो है परेशान कर रही है।
पिछली सरकार सपा की थी।
सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। और हम लोगों की जो है इस क्षेत्र के लोगों की मांग है कि समाजवादी पार्टी शासन काल में हम लोगों को जो है तहसील बल्दीराय कर दिया गया, जो बल्दीराय मुख्यालय यहाँ से पैंतालीस किलोमीटर दूर है। और हम लोगों की ये मांग है कि हम लोगों का क्षेत्र जो है पुनः सुल्तानपुर सदर तहसील में जो है कराने का प्रयास किया जाए।
किया जाए। आप ये देख रहे होंगे कि एक बड़ा मुद्दा ये क्यों नहीं है कि आपके क्षेत्र से यहीं आपके धनपतगंज से एक रोड निकलती है जो कटका को जोड़ती है। आप ये देख रहे हैं कि सरकार वर्तमान की है और इतना बड़ा चेहरा जो सांसद सु- अ, मेनका गांधी जी हैं। अब ये देख इतना होने के बावजूद अगर सड़क पूरी गड्ढे में है या यूं कह दें कि गड्ढे की सड़क है, तो इस पर क्या ये मुद्दा नहीं हो सकता चुनाव का? इस पर क्या कहेंगे आप?
चुनाव का मुद्दा तो है, इस पर काम भी हुआ है, कई बार हुआ है, ठेकेदारों ने गलत ढंग से काम करा है, इसलिए जो है गड्ढा फिर हो गया, सड़क तो बनी हुई थी।
<laughs> ये फिलहाल हम तो यही कहेंगे कि ये सवाल सवाल है, सवाल बड़ा है ये कि लोग गड्ढों में चल रहे हैं।
पहली बात पाँच साल से तो कोई काम ही नहीं हुआ सड़क के सिलसिले में। सौतेला व्यवहार हुआ कटका से मायंग तक सड़क पे।
ये भाई साहब बड़े जोरदार बोले आप।
हाँ।
सौतेला व्यवहार हुआ, क्यों हुआ सौतेला व्यवहार?
क्योंकि ये क्षेत्र सोनू सिंह का कहा जाता है।
अरे वो तो विधायक नहीं है
नहीं है तो क्या हुआ, लड़ते तो हैं हर बार।
भाई, आपकी सरकार है, पहले एक मिनट, आपकी सरकार है, शासन आपके हाथ में है, पुलिस आपकी है, प्रशासन चुस्त दुरुस्त करने का आपका दायित्व है और आप ये कह के पल्ला नहीं झाड़ सकते कि फला आदमी ने रोक दिया।
कोई रोका नहीं सौतेला व्यवहार।
तो सौतेला व्यवहार उनकी वजह से, सांसद जी की सौतेला व्यवहार है कि क्योंकि क्षेत्र उनका है, ये आपका आरोप है।
सांसद जी की। बीस बार बी, बीस बार आई मायंग तक। उनको नहीं दिख रहा कि कटका से और मायंग तक या हम लोगों के यहाँ तक ये गड्ढे नहीं दिख रहे हैं उनको।
वोट आपका इसी मुद्दे पर है क्या?
बिल्कुल।
कहाँ जाएगा?
कहाँ जाएगा ये तो बात की बात है।
नहीं, यही तो है। नहीं, अगर वो आप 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 भाजपा से नाराज दिखते हैं,
नहीं नहीं नाराज़ नहीं है। हमारे कहने का मतलब है हमारे इस क्षेत्र को सौतेलों की नज़र से क्यों देखा जाता है?
ये बड़ा विषय है।
जी हमारी तहसील यहाँ से दस किलोमीटर सुल्तानपुर थी। उसको उठा के कर दिया गया चालीस किलोमीटर दूर। क्यों? आ, संडा जी के समय में हमारी तहसील गई।
नहीं तो ये तो आप अभी आपके बीच चुनाव में है संडा जी, उनसे भी तो ये सवाल होता है, होना चाहिए ना।
जी आए नहीं ना। आए नहीं आए नहीं ना। जब भी आएँगे हम लोग पूछेंगे उनसे। जब भी आएँगे तुरंत पूछेंगे उनसे कि आपके समय में तहसील हमारी बल्दी राय चली गई आपने क्या किया? माननीय सूरभान जी यहाँ के मौजूदा विधायक हैं।
उन्होंने भी कोई मुद्दा नहीं उठाया तहसील का जो है।
अगर वो आ जाए तो उनसे भी पूछेंगे। उनको तो सबसे पहले यहाँ से हम लोग भगा देंगे। वोटिंग तो बात जी बिल्कुल वो अरे वर्तमान क्या वो कोई लायक ही नहीं थे।
सुजभान जी को आपके वर्तमान विधायक हैं, तो उन्हीं की पार्टी से तो दूसरा एक नया चेहरा आ गया है।
जो भी आएगा जो हम हम लोगों की यही
हम लोग मोदी योगी के नाम पे जो है वोटिंग करेंगे, चेहरे से मतलब नहीं है।
मतलब ये नहीं है कि हम किसको वोटिंग करेंगे किसको नहीं करेंगे। मतलब ये है कि जो हम लोगों की समस्याएँ सुनेगा वोटिंग उसी को करेंगे।
जी जी। नहीं, मुद्दा तो होना चाहिए ना, मुद्दे तो किसी सरकार के पास नहीं है।
मुद्दे तो बता रहे हैं भैया जो हम लोगों की ये सड़क दुरुस्त कर दे तहसील हम लोगों की वापस कर दे वोट उसी पार्टी को।
वोट ये बड़ी सवा, बड़ा सवाल है कि ये कौन कर पाएगा। ये तो फिलहाल अभी पार्टियां अपने अपने वजूद ढूंढने में लगी हैं, कौन वजूद में आए, आने के बाद ये सवाल है कि कौन ठीक कर पाएगा। फिलहाल ये तो
आप लोग ये उठाएँगे तब तो मामला पहुंचेगा उन लोगों के पास।
क्या कहेंगे, ये भाई साहब का आरोप है कि हम वोट उसी को करेंगे जो इन चीजों को सही तरीके से निपटाएगा।
नहीं नहीं इस बात को तो रख सकते हैं इन्होंने रखा अपनी बात को जो है सही है इस तरह हुआ। क्षेत्र के साथ जो है सड़क भी गड़बड़ है सब कुछ गड़बड़ है बात सही उन्होंने कहा लेकिन अब इस समय चूँकि चुनाव का माहौल है इस समय तो सिर्फ़ उनसे केवल कहा जा सकता है वोट तो करना करना है।
यहां से जीत कौन रहा?
भाई बीजेपी निकलेगी यहाँ से उसमें।
आपने तो प्रमाण पत्र दे दिया तुरंत। ये भाई साहब बड़े बंठन के खड़े हैं, हम इनसे भी पूछेंगे, क्या कहेंगे, आज की सरकार ठीक ठाक है, चल रही बढ़िया?
पहले तो हम आपका शुभ नाम जानना चाहेंगे।
उत्तम यादव प्रधान के लोग मुझे लोकप्रिय हैं प्रधान के नाम से जाने जाते हैं।
आप वर्तमान प्रधान हैं भी?
नहीं वर्तमान प्रधान नहीं है प्रधान के नाम से जाने जाते हैं।
अच्छा आपकी पदवी है ये कहने की
हाँ हम तीन बार प्रधान रहे रतापुर गाँव सभा के रतौली के चौमुखी उत्तम काम।
क्या कहेंगे? अच्छा ये एक चीज सवाल बड़ा है, जैसे यादव का नाम आता है लोग सपा का चेहरा अंकित कर देते हैं, हैं? यादव और मुस्लिम जैसा कोई नाम आता है तो लोग क्या करते हैं कि सीधा सपा का एक, एक चेहरा आ जाता है। क्या ऐसा है?
देखिए अपनी अपनी सोच है अपनी अपनी सोच है किस एंगल से आप देख रहे हैं। चौमुखी उत्तम काम हुआ है।
नहीं, जैसे आप देखते होंगे कि जैसे किसी एक, जैसे मुसलमान आप देखते हैं, मुसलमान आदमी यहाँ मैंने कई डिबेटों में सुना है कि मुसलमान का नाम आते ही लोग कहते हैं कि अरे वो भाजपा को वोट नहीं करेगा, लेकिन बहुत सारे मुसलमान वोट करते भी हैं। वैसे जैसे यादव का नाम आता है तो लोग कहते हैं अरे ये तो सपाई है। क्या ऐसा ये ये सही है?
सप यादव होने के नाते सपाई कह देना ये गलत बात है।
वोट आपका कहाँ है?
हमारा बीजेपी कोट है।
अरे ये बड़ी चीज है। नहीं नहीं होना चाहिए, क्यों नहीं, आप खुल खुल सकते हैं। भैया क्या कहेंगे आज की सरकार?
ठीक है सरकार बढ़िया है।
सरकार बढ़िया है, मुद्दे नहीं है सरकार के पास,
सरकार बढ़िया है लेकिन ये ये नहीं ये सड़क वाला जो है तहसील वाला ये हाँ बाकी ठीक
बाकी सारी चीजें सही है। वो तो बता रहे हैं चाचा कि सारे उनके द्वारा छोड़े गए जितने भी प्रतिबंध लगा दिया उन्होंने और उसकी वजह से सांड ज्यादा हो गए।
छो, छोड़ तो हम ही लोग रहे हैं इसमें हम ही लोग रहे हाँ।
अच्छा छोड़, आप संतुष्ट हैं सरकार से? अरे भाई ये ये क्या कहेंगे चाचा?
किस किस बारे में?
अरे आज की सरकार और पिछली सरकार के पास कुछ चुनाव लड़ने के मुद्दे हैं, कौन से मुद्दे हैं?
बहुत सारे। अरे यार क्या कहते हैं सारे जो हैं जन मन तन जो है सभी को जो है राशन जो है दे रही है बड़े बड़े लोग।
हम्म अरे राशन से सारी चीजें थोड़ी चलने वाली।
हाँ, सड़क भी बन गई है।
ये राशन कब तक चलेगा? यूं ही चलता रहेगा क्या?
हाँ?
ये ये भाई साहब क्या कह रहे हैं भैया?
अरे भैया क्या बता रहे हो सड़क बन गई है।
वो तो बता रहे हैं कि सड़क सब,
आप देख लीजिए आप चलिए हमारे साथ कटकटा आए हैं बस आपको बताना क्या है।
हम तो खुद आए हैं उसी गड्ढे में से। ये तो क्या सत्ता परिवर्तन होगा?
हाँ परिवर्तन होगा होगा अवश्य होगा।
सत कौन आ रहा है?
बीजेपी।
बीजेपी ही आएगी। अरे क्या क्या कहेंगे भैया, सत्ता परिवर्तन होगा?
ना बीजेपी आए।
अरे भाई सब बीजेपी ला रहे हैं। ये चाचा कुछ कहना चाह रहे हैं, बहुत उत्सुक हैं।
अभी एक महीना सड़क बने हुआ कम से कम पच्चीस गड्ढा हो गया बहादुरपुर से खुनका तक।
आप बताइए, ये तो कहते हैं हमने सड़क को, सारी सड़कें जो है गड्ढा मुक्त कर दी, गड्ढे में हो गई सड़क, सड़क गड्ढे में हो गई।
हाँ, कहाँ मुक्त हुई है? गड्ढे में है। गड्ढे में हो गई एक महीने डेढ़ बने हुआ।
सारा बजट कमीशन बाजी में चला गया है।
अब कम से कम पच्चीस मिनट।
ये देखिए क्या कह रहे हैं दादा,
सारा बजट कमीशन बाजी में चला जाता है चोर बसे हुए हैं चारों तरफ़। अराजकता जा ही नहीं रही है।
लेकिन आने के बाद पहले तहसील वापस
अराजकता जाएगी कहाँ से? मानसिक परिवर्तन होने की आवश्यकता है।
नहीं, आप किस मुद्दे पर वोट है आपका?
करें।
वास्तविक, रुक जा यार, वास्तविकता तो ये है,
तहसील वापस होगी तब।
हम आपके पास भी आएँगे, हम आपके पास।
रुक जाइए। वास्तविकता ये है कि हमारे वास्तविक जो जितने भी समस्याएँ हैं, उसको मुद्दा बनाने के लिए कोई प्रत्याशी तैयार नहीं।
जी। ये बड़ी चीज़ कह दी है चाचा ने। ये बड़ी चीज़ कहा कि जो वास्तविक समस्याएँ हैं, जो धरातल को जोड़ती हैं, उन मुद्दों पर कोई भी आदमी, कोई प्रत्याशी, कोई पार्टी बात नहीं करता, कोई बात नहीं करना चाहता।
करना चाहता है उस पर
तो क्या
और जब तक उसकी बात की नहीं जाएगी, धरातल पे वो सारी बातें उतरेंगी नहीं, तब तक वास्तविक परिवर्तन हो नहीं सकता है।
तो चाचा धरातल की बतिया है कहा?
धरातल की बतिया ये है कि हमारे यहाँ किसान बसते हैं, हम यहाँ ज़मीन से जुड़े हैं।
बिल्कुल
यहाँ से जितनी हमारी समस्याएँ होती है, दस किलोमीटर पे हमारी तहसील थी, सारे काम यहाँ हो जाते थे।
बिल्कुल।
आज हमको ना, नाले से होते हुए पैंतालीस किलोमीटर सफ़र कर, करना पड़ता है, वहाँ रास्ते में छिनताई तक होती।
जी।
वो यहाँ के लोग वहाँ जाते हैं।
अच्छा ये एक चीज़, जैसे जो प्रत्याशी यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं, क्या उन प्रत्याशियों के कान में आपने ये बातें फूकी?
सारे सारे प्रत्याशियों के दिमाग में सब सुल्तानपुर के ही वासी हैं और सबकी जानकारी में ये बात है। यहाँ के लोग क्या कर रहे थे अब तक बैठकर कि तहसील यहाँ से वहाँ चली गई, इन लोगों को भनक नहीं लगी?
वर्तम वर्तमान जो विधायक है वो तो कुछ किया नहीं और
जो वर्तमान विधायक है वो महोदय तो बनिया है, कुछ है ही नहीं।
<laughs> ये आप कह सकते हैं।
यहाँ से एक, एक बार जीत के चले गए यहाँ से, उसके बाद आए ही नहीं।
फ़िलहाल एक ए, एक सवाल और जो अभी दोबारा अनूप संडा जी यही चुनाव आपके यहाँ मैदान में है और उन्हीं के जमाने में ये तहसील गई है वहाँ।
वो भी अब आएँगे, अब आएँगे वो महोदय वहीं पेट्रोल टंकी अपना रखाते हैं, उनको फुर्सत ही नहीं है।
कह तो रहे हमने चुनाव जीत लिया यहाँ का।
अरे जी कहाँ जीत लिया है?
एक सौ अठासी चुनाव जीत लिए वो।
मुँह जबानी जीत लिए होंगे वहाँ बैठे बैठे।
कह तो रहे सारे लोग एक साथ हमारे साथ हैं।
अरे सारे लोग क्या कौन बता रहे हैं? सारे लोग में कोई कितने परसेंट कितने परसेंट है कहने वाले?
क्या कहेंगे चाचा? कुछ कहना चाह रहे थे आप।
अरे कहाँ प्रत्याशी हैं वो?
कह तो रहे हमने चुनाव जीत लिया।
अभी तक देखा ही नहीं उनका चेहरा यहाँ
तमाम लाल टोपी
और एक
आए ही नहीं।
लगाए घूम रहे हैं सब।
एक और समस्या, एक और एक और रुक जाइए यार, पी आर रुकिए।
मोरकटनी में नहीं आए हैं वो। और राम प्यारे जी आए थे कल।
सबसे बड़ी अहम समस्या यहाँ हमारे सुल्तानपुर जनपद की।
अरे उनके
रुक जाइए यार,
वही एक जने आए यहाँ बीजेपी से।
रुक जाते हैं यार, नाटक के।
तो एक मिनट भाई, थोड़ा चाचा जी कुछ कहना चाह रहे हैं, कह लेने दीजिए पूरी बात।
सब सबसे बड़ी समस्या हमारे सुल्तानपुर जनपद की इकलौती चीनी मिल। यहाँ हम किसान हैं, गन्ना लेके जाते हैं तो वहाँ आठ दिन पड़े रहते हैं। ठीक है,
भाई आप, ये तो बड़ी समस्या है किसानों।
रुकिएगा महोदय।
बिल्कुल बिल्कुल, आप पूरी बात कहिए।
हमारी चीनी मिल की स्थिति यह है कि दिन भर में तीन बार बंद होती है, तीन घंटे चलती है, तेरह घंटे बंद रहती है।
अभी अभी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का थोड़े दिन पहले बयान आया था कि चीनी मिलों के सारे बकाये हमने बिल्कुल सब अदा कर दिए हैं और सारी जितनी भी चीनी मिलें हैं उनको हमने रिपेयर के लिए कहा है, लेकिन आप जो स्थिति बता रहे हैं उसके हिसाब से तो सब डैमेज दिख रहा।
जी हाँ जी हाँ। वास्तविकता से अवगत अगर आप होना चाहे तो चीनी मिल चले जाए। एक बार रोलर टूटता है, तीन बार वही बैरिंग घिस के लगा दी जाती है। कर्मचारी तनख्वाहें नहीं पाते हैं तो कर्मचारी चलाने के लिए तैयार है नहीं।
अब बताइए, ये वर्तमान की सरकार है, जिम्मेदारियां तो उसी की हैं, और वो अपनी जिम्मेदारियों पर खरी नहीं है।
सरकार से जो बजट पाती है कमेटी कंपनी वो मैनेजर सब कमीशन में चला जाता है।
अरे तो इस, ये कमी, कमीशन में अगर जा रहा है तो कमीशन के जितने कर्मचारी हैं ये सरकार के ही हैं और इस पर सरकार को प्रतिबंध लगाना चाहिए। ये भाई साहब बैठे हैं, चाचा जी, वो चाचा कह रहे हैं कि जितना बजट आता है विकास के लिए वो सारा कमीशन में जाता है, क्या कहेंगे इस पर?
देखो भाई कमीशन तो सही कह रहे हैं कमीशन तो बिल्कुल जाता है इसमें दो राय नहीं है। और ज़्यादातर यहाँ समस्या है प्रशासनिक कर्मचारियों की। यहाँ पर चाहे पुलिस विभाग हो चाहे अन्य विभाग हो लेकिन ये बिना कुछ लिए काम नहीं करते बिल्कुल भी भ्रष्टाचार बहुत है।
अच्छा, भ्रष्टाचार है, आप मानते हैं?
हालाँकि है बिल्कुल बिल्कुल है। हंड्रेड परसेंट भ्रष्टाचार की वजह से ही दिक्कत है।
अच्छा, अभी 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 थोड़े दिन पहले बयान था योगी आदित्यनाथ जी का कि उन्होंने जीरो टॉलरेंस कर दिया है, दिखता है क्या धरातल पे?
कुछ नहीं दिखता है बिल्कुल भी नहीं दिखता है। अभी आप कोई एक एफ़ आई आर कराने जाना पड़े तो बिना पैसे के एफ़ आई आर नहीं होगा और अगर पैसा नहीं दिया तो कोई काम भी नहीं होगा। पुलिस विभाग तो बिल्कुल भी भ्रष्ट है।
वो तो कह रहे हैं कि मैंने प्रशासन को बिल्कुल एकदम बेल रखा है, लॉ ऑर्डर बिल्कुल बेल है।
ये गलत ये जमीनी स्तर पर बिल्कुल गलत है। पुलिस विभाग तो इतना भ्रष्ट है जिसका कोई हद ही नहीं है।
जीत कौन रहा है?
जीत रही बीजेपी भाई।
अरे आप तो बड़ी चीज कह दिए। क्या कहेंगे भैया, ये भाई साहब खड़े हैं, क्या कहेंगे, कौन आ रहा?
अब क्या बताएँ हम आप
अरे वोट तो आप देते होंगे,
वोट तो दे रहे हैं।
वोट तो देना है, वो तो अधिकार है, और एक वोट दे के किसी को चंदन लगा देना है,
हाँ। हम्म, हम्म।
कहाँ जाएगा?
हम तो मुलायम सिंह की सरकार को देंगे।
ये देखो सपा का एक बंदा मिला भी, मुलायम सिंह को देंगे।
मुलायम मुलायम सिंह को।
लड़ तो उनके बेटे रहे, मुलायम सिंह तो लड़ नहीं रहे।
अरे अखिलेश सिंह हैं। यहाँ पे अखिलेश हैं यादव।
अच्छा, अखिलेश सिंह है, पहले ये पता करो मुलायम लड़ रहे हैं कि अखिलेश लड़ रहे हैं।
अखिलेश।
तो साथ ही ये भाई साहब भी खड़े हैं, हम आपसे भी कुछ चर्चा करेंगे चुनाव पर। क्या कहेंगे आज के चुनाव पर?
बीजेपी बस बस हाँ नहीं कौनो नहीं एकदम एकदम तिलक लगा दिए तिलक लगा दिए।
बस बीजेपी, और कोई नहीं आ रहा। ताल ठोक दिया आपने, प्रमाण पत्र बिल्कुल जारी है। ये आप भी कुछ कहेंगे?
बीजेपी आएगी।
सिर्फ बीजेपी आएगी।
बिल्कुल।
अखिलेश यादव तो बैठे बिल्कुल अभी से झंडा तिलक लगाए बैठे हैं।
अरे उसे थोड़ी होता है ना।
हाँ? कह वो तो कह रहे हैं बाबा मंदिर जा रहे हैं।
हम अपने विधायक को देखेंगे हम अपने विधायक को देखेंगे उनको नहीं देखेंगे। हमारे विधायक जो हैं पहली बात तो ये भाजपा सरकार ही बढ़िया है क्योंकि मैं जब से जा वो तो बात की बात है मैं जब से जान रहा हूँ तब से राम मंदिर बन रहा था अभी तक कोई इसको बनवाया नहीं।
सरकार बढ़िया है। गड्ढे में आप चल रहे हो सरकार बढ़िया है।
पहली बार तो अभी तक हुआ है बनने का।
अखिलेश यादव ने तो कहा सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो।
ऐसी कोई बात नहीं अब अभी तक तो सरकार सरकार थी पहले ना वो कहाँ पे थी? तभी तभी तो सुप्रीम कोर्ट था। तभी सुप्रीम कोर्ट था।
क्या कहें भैया?
इसके पहले फैसला करा देते अगले मंदिर बनवा देते तो जानते हैं।
वो तो कह रहे हैं बगल में कृष्ण का मंदिर बनवाएँगे।
अरे मथुरा में बन जाए उनका वो ऐसा तो दुर्भाग्य है उनका मथुरा में बनवा नहीं पाएँगे वो।
अच्छा तो ये चाचा बैठे चश्मा लगाए जा रहे हैं। अरे कुछ बोलते जाइए। अरे थोड़ा सा बोल दो हम भी चले आए हैं उतनी दूर से। तो साथियों ये जो भी यहाँ की प्रक्रिया रही मिली जुली रही वोट चाहे जो जिसको दे वो अपना स्वच्छंद है। मतदान सब करें अपने अपने घरों से निकल कर।